प्रसार भार्ती अभिलिक हगा की प्रस्तुती सबा बहार सुनहेरे दौर का अनमूल खजाना बड़े हर्ष की बात है कि महान सोतंता सेनानी और समाज सुधारक स्री स्वदेश भारती जी आज हमारे बीच उपस्थित हैं अपने ब्यस्त कारिक्रमों में से इन्होंने हमको समय दिया इसके लिए हम मदर इंडिया डिग्री कॉलेज के तरफ से इनका अभारव्यक्त करते हैं और इनका हार्दिक अभिनेंदन करते हैं अब मैं भारती जी से आग्रह करूंगा कि वो अपने करकमलों द्वारा पुरुषकार वित्रण करते हुए विद्यार्थियों को प्रोच साहित करें बाद विवाद प्रतियोगता में प्रथम अस्थान प्राप्त करने वाले बीए फाइनल येर के मिधावी छात्र हैं स्री मणी शंकर सिर्वास्तो इसी प्रतियोगता में दुती अस्थान प्राप्त करने वाले प्रतिवा संपन्य विद्यार्थि हैं कुमारी नेहा और तृतिए स्थान प्राप्त करने वाले चात्र हैं स्री विवेक शर्मा अब बैडमिंटेन टॉर्णामेंट इस प्रतियोक्ता में फिर प्रत्तम स्थान प्राप्त करने वाले मिधावी चात्र हैं स्री मरी शंकर सिर्वास्तो दूतिय स्थान प्राप्त कर रहे हैं स्री अनुपम गुलाटी और इसी प्रतियोगता में तृतिय स्थान प्राप्त कर रहे हैं जरीना खान इसके बाद लाइट क्लासिकल म्यूजिक इस प्रतियोगता में प्रत्म अस्थान प्राप्त करने वाली मिधावी शात्रा हैं कुमारी नेहा इसी प्रतियोगता में दूतिय स्थान प्राप्त कर रहे हैं कुमारी डिम्पी और एक बार फिर इसी प्रतियोगता में तृतिय अस्थान प्राप्त कर रहे हैं मनिश शंकर स्रिवस्तो अब मैं स्री भारती जी से निवेदन करूंगा कि वो हमारे विद्यार्थियों के बीच अपने दो शब्द कहें और उनका मार्क दर्शन करें श्री भारती जी स्रद्धे प्राचार्य महोदे विद्यार्थियों देवियों उपस्थित सज्जनों जैसा कि आप जानते हैं मैं एक स्वतंत्रता सेनानी हूँ गांदी जी के बतलाए हुए रास्ते पर चलते हुए हमने आदर्श और मानो मुल्यों के लिए सदा संघर्श किया संघर्श जीवन में सुगंधियां भर देता है संघर्श जीव मात्र का कर्म है परमधर्म है ठेक उसी प्रकार जैसे आप विद्यार्थियों का मन लगा कर पढ़ना परम कर्तब्य है और अनुसासन के साथ आदर्श नागरिक बनना आपका परमधर्म एक साथ तिन तिन ट्रोफियां हासिल करने वाले मनिशंकर स्रिवास्तों की तरह इस कॉलेज का हर विद्यार्थि बने इस वर से हमारी यही प्रात्ना है आप लोगों ने मुझे यहां बुला का जो सम्मान दिया है उसके लिए हम आपके अभारी हैं बहुत-बहुत धन्यवाद जय हिंद नमस्तार सुष्मावन्या नमस्तार बैच्छे सुष्मावन पच्चिस तारीक को एक बारात में जाना है इन कपड़ों को जरा जल्दी सीदे ना सभी कपड़ी सीले हुए मिल जायने जहना जी मगार، मगार आप टो बीमार हैं आप, हाः बीमारी अपनी जगह पहाँ जी ओर काम अपनी जगह आपने कुछ इतना करें सभी कपड़ी मिल जाएंगे ठीक है, मैं चलती हूं, लेकिन याद है न, 25 तारिक को जड़े जल्दी से देदी जाएंगे पिल्कुछ, सभी कपड़े मिल जाएंगे पर नाव मा, मा, मा आ गया बेटा हाँ मा, मा, देख तो, देख आज मुझे कितने सारे पुरसकार मिले हैं देख तो, तीन तीर पुरसकार पर मा, इन पुरसकारों की असली हकदार तो तूरी हो न, मुझे पुरसकार जीतने लाइक तो तूरी ने बनाया है, न, मा पर नहीं बेटा मैं कौन होती हूँ यह तो सब राधा माधों की किरफा है जा मुहा धोली कितना पसीना आ गया है जा जा और यह जदन से रख ले ले मैं तेरे लिए नाश्ता बनाती हूँ अच्छा मा चार नाश्ता बनाती हूँ अब कि अच्छा मैसे शेयता अंच्छा यह थैसे अच्छा हूँ अच्छा है यह सब बोला है सब बोला आज इसलिए बाप की जेग पे हां साथ किया है कल दखेटी करेगा और परसो बंक लूटेगा पंक संजूप संजूप चल पैसे लोटा दे अरे पैसे हो तब ना लोटा है बाप नहीं जिंगी में कभी लोटांगी ना देखी संजूप चल जा पिदाजी मुझे माप कर देजए पिदाजी मुझे माप कर देजें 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 पिदाजी मुझे माप कर देजीं मुझे माप कर मुझे नहीं लगता कि इस बर पॉलिटिकल साइंस में मैं पास मार्स भी ना पाऊंगी याने कि इस बार भी वही रेडिमेट बाहना अफो यादाश्थी कब्जूर है तो मैं क्या करूँ मैडम ब्यूटी पार्लर कम और पढ़ाय में जरा ज्यादा ध्यान दिया किये यादाश्थ है ना खुद बाखुद दुरुस्त हो जाएगी खुजूर आप किस मर्स की दवा है हाँ यह बंदा तो हाजिर है ही आपकी खिदमत में येलो नोट्स जरा जल्दी लटा देना हैं मैं आज ही मुख्यमंत्री जी से बात करता हूं कोई ने कोई रास्ता निकल ही आएगा अब तो आप ही पर रास्ता रह गया है राम श्रेवाबारी आपका ये सेवक कोई कसर बाकी नहीं छोड़ेगा अच्छा तो पर्णाम खुश रहिए खुश रहिए और भार पेट आपने मुझे बुलाया था अंकल हाँ बेटे उस बारे में तुमने क्या सोचा है अंकल मैंने आप से पहले ही कहा है कि मुझे पॉलिटिक्स में जरा भी दिल्चस्पी नहीं देखो बेटा पॉलिटिक्स को ये गंदी चीज़ नहीं है और फिर तुम राजनेते एक बिग् की करोगे अंकल मुझे जिस राजनीती विग्यान से परिचे है वो सिर्फ किताबों में सिमटके रह गया है शंकर बेटा राजनीतिक विग्यान सिर्फ विग्यानी नहीं रह गया है मौझुदा दौर में वह आर्ट भी है और कॉमर्स भी बलकि यूं कहो कि हम लोग पॉलि पॉलिटिक्स नहीं आता मैं समझाता हूं बेटे ताश खेलते हो थोड़ा बहुत बस तब तो समझ लो पॉलिटिक्स तुमारी मुठी में है क्या मतलब तास की गड़ी में कितने पत्ते होते हैं बावन चार खिलाडियों में 32 पत्ते बराबर बराबर बढ़ते हैं और बा अंकल सुधे जनता नहीं जनता जनार्दन को उनुकी मदद से तो रंग बनता है और हम खिलाडी रंगदार बनते हैं फोत कभी कभी जोकर का वी रंग बन जाता है उनकल नई वैसा हाथसा तो तब होता है जब आख मुद रंग का चुनाव किया जाता है मगर बेटे, तुम तु समझदार हो, पढ़े लिख्ये हो, स्टुडेंट यूनियन के सेक्रेटरी हो, मुहले के नेता हो, इनर्जेटिक, मैन पाउर है तुम्हारे पास नो अंकल, आइम स्वरी, आइम स्वरी अंकल अर्णार पास तो इस वे गुराई क्या है तो अज़े लेट चला दिसके हां मेरे बाप तुम तो तरफदारी करो गई करेरी जो ठेरे और आप क्या है जब आप अज़े नवे अली खुदा के वज़े हम तो कॉलेज में सिर्फ रोमांस करने आते हैं मुथरमा शाहिदा कातून अजूमरी त क्या है पर दो कि अज़िए अज़िए माँ माँ ये देखो माँ तुम्हारा बेटा हमेशा की तरह इस बार भी आवपल दर्जे में पास हुआ है मैं जानती हूं बेटे सची लगन और इमानदारी से की गई मेहनत कभी किसी से पीछे नहीं रहती बेटे माँ इस खुशी के मौके पर मेरी एक बात मानोगी बोल तो कौन सी बात आज से तुम ये सब काम नहीं करोगी ठीक है पहले तुम एक अच्छी सी नौकरी धूँदे अच्छी बात है उधर नौकरी मिली और इधर तुमारी इस खटारा मशीन की खांदाने खिट खिट हमेशा हमेशा के लिए बन ठीक है बेटे मार नमस्ते अच्छी नेहा कैसी हो बैठी आजा बैठो कैसी है आप चोहते फंकी कोई खैर खैरियत होती है बैठी तू बता तू कैसी है ठीक हू बैठी मैं तेरे लिए चाय बनाती हम छोड़े नाँटी नाहा की तकलीफ अरे नाहा तकलीफ कैसी होती कितने दिनों के बाद तो तू आई है धरसल मैं कमो मासी से मिलने लखना हुगे थी अच्छा आँटी शंकर कहा है अरे वो इंटर्व्यू देने गया मैं तेरे लिए चाय बनाती आँटी May I come in, sir? Yes, come in. Sit down, please. Thank you, sir. What's your name? My name is Manish Shankar Shavastra, sir. Your certificates, please. Good. Good. Very good. Thought first class first. Mr. Shavastra, you are a hero. Thank you, sir. Hello. Namaskar, Namaskar. Sir. Yes, the interview is going on. Sir. You are always going on, sir. Yes, sir. Sir. It's going to happen, sir. It's going to happen. Okay, sir. You have not to worry, sir. Okay, sir. I'll say it for now. Come on. Do you want to ask me something else? No. What do you want to ask? You may go now. You go. Thank you. Thank you very much. And many, many thanks to this bloody telephone. All right. What do you want to ask? All right. All right. I will be back. All right. All right. All right. All right. पगले माना कि या अंधेरा बहुत कहरा है लेकिन आस्मान में तारे तो है बेटे चारियों के पीछे चुचे माते चुगनूत है बेटे मा यह तुमें क्या हो गया मा मा कुछ नहीं बेटे चलो मा चलो मैं तुम्हें किसी बड़े डॉक्टर से दिखला दे नहीं नहीं दवा तो खाई रही हो ठीक से दवा भी कहा खाती हो मा दो लो लो यह दवा पी लो मैं मैं ठीक हूं बेटे मैं मुझे आपके जैसे पढ़ातु भी दयारती नहीं थेगे मुझे चाहिए इस्ट्रॉंग और स्किल्फुल हैं आपके जैसे पढ़ातु भी दयारती नहीं थेगे मेरी एक बात मानूगे कौन सी बात यही कि मुझे तुम कुछ भी नहीं चुपाओगे अपनी दुख अपनी तकलीफ हैं अपनी कभी नखत्म होने वाली परशानियों से मैं तुम्हें परशान नहीं करना चाहता नहां क्या कह रहे हो तुम्हें क्या तुम्हें मैं कोई खुदगर्ज कोया नजर आती हूं जो सिर्फ बसंती तुम्हें ही जीवन की डाल पर कुपती फिरे नहा तो मुझे घलत याद करो शंकर इसी जगह हमने कितने सारे साजह सपने बुने हैं साथ निभाने की कस्में खाई हैं और आज आज मुसे कह र क्या हैं पुमक उथ हैं तुम्हें ठृटने हैं जोगका रधसु जीविर ॉप हम थाना का डंग हैं रहाई हैं चला का जो प्थला व्य फ्यंदेकर। मैंने तुम्हें कितनी बार मना किया शंकर कि तु बेकार की जिन्ता मत प्यांकर मैं तो बिमार हुई क्या तु भी बिमार पड़ेगा तुम्हें बताओ मा कि मैं क्या करूँ ना चुगाओं या खुशिया मनाओं हरे मैं अभी जिन्दा हूं शंकर मैं जिन्दा हूं मेरे इन बुठी हडियों में इतनी ताकत है बेटे कि शंकर मां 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 मिन फाह किण आणिवे अभी यदु कि बड़े और जाए ऐक रख in क्रोस्मेशिं से क् आपि पर को च्रूंप कि खत्रे की कोई बात तो नहीं है डॉक्टर साहब देखिया ऐसा है कि जब तक होस नहीं लॉटता तब तो कुछ नहीं गाजा सकता है और यह है वैसे कंटिकेटिटेट कैसे है अब फार्श्टेटिटेटेट अब इक इंब टान जब अपरे खिश्टेटेट अब रिक नहीं को बचानी की पुरी कोशिष एसकने बे तरह भी चाम की जिए हमने कुछ चंवाइय लेगी है जिए आप ले ढ़ेगे सेटाब बठीटरीटेट नहीं पीज़िए लोग है कि यहां और कप तो कहना पड़ेगा नस बारा रोज हो गए मैडम आप सुनुष्टे किना देखिए यह कम्लीकेटर केस है इसमें वक्त लगेगा ऑप्रेशन करना पड़ेगा डाकर साहब ऑप्रेशन में कितना खर्च आएगा कोई खास नहीं यहीं कोई पंत्रा सूले के असपाद पंत्रा सूले है असपाद पंत्रा सूले है असपाद नमस्ते अटकोजी अरे शंका तुम आओ बेट बेटो यह तुमने क्या हुलिया बना रखा है बड़ी हुई दाड़ी उल्जे हुए बाल आखे दसी हुई अंकल अंकल मेरी मां सक्ट बिमार है हॉस्पिटल में है ओ माई गाड़ अब कैसी तवियत है उनकी तवियत ठीक नहीं है अंकल आपरेशन होगा मगर मगर तुम्हारे पास पैसे नहीं है कितने रुपे चाहिए मेरे पास धाई तीन हजार रुपे हैं मगर ऑपरेशन के लिए पंद्रह सोलह हजार अंकल प्रावलेम हम ये लो अंकल पीस हजार जरूरत होगी तो और दूंगा अंकल कहीं आप ये पैसे अपने उस शर्लाग शर्ट पे तो नहीं दे रहे है मुझे शर्ट के नाम पर स्नेह मम्ता की ऐसी तैसी मत करो शंकर मगर मैं इन पैसों को लोटाओंगा कैसे लोटाने की कोई चिंता नहीं जाओ जाकर अपनी माँ का इलाज कराओ एक माँ को बचाने के लिए मैं दूसरी माँ के साथ गदारी नहीं करूँगा हर्गिस नहीं करूँगा अरे भाई वो दूसरी माँ तो सबकी माँ है उसके लिए तो सबको सोचना है मगर तुम्हारी जुमा सिंदगी और मौत के बीच जूज रही है वो सिर्थ तुम्हारी अपनी माँ है जाओ जाओ बेटे जाकर पुत्र कर्तबे का निर्वाह करो अरे भाई अगर मगर के लिए बाद में बहुत वक्त मिलेगा अभी जाओ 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 मेरे जाओकर शाथ तुम्हारी मीशा़रyu Кेरभी जाओ मेरे जर्वाइस साब्ची नग्ट शार्ण क्या सी रहा हुआ यह लेकर अपाः यह जो अबसे हुआ यह तो अवेशने शक्रस्ट्ट्र वेशन पिका झाल अश्यू प्रण प्रण शर्ण यह जाना इंड गुए रही चलते जाना ही तो सफर नहीं मन्दिल का पचा ही अगर नहीं काली सुरंग है वो बंद सी हर गिज ही वो रह गुजर नहीं चलते जाना ही तो सफर नहीं चलते जाना ही तो सफर नहीं हाबों में दफन है मन्दिलें सामने पड़े हैं रास्तें हसी गुना हसी है उमीदें ऐ जिंदगी तेरे मास तें दो कदम भी कोई क्या चले अपन साय भी तो हम सफर नहीं चलते जाना ही तो सफर नहीं चलते जाना ही तो सफर नहीं नशे मन पे गिराए जो बिड़ लियां उस बहार का इंची ते दार की जब कुद पे ही पशिवाँ अंकल अंकल आप शंकर ये सब क्या कर रहे हो कोशिश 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 ही करनी है तो टैक्टिकल बनने की कोशिश करो जिंदगी बेवजा शहीद होने से बच जाएगी बर्खुदार चलते जाना ही तो ससर नहीं तो क्या इतना सोचता रहता है बेटे मैं ठीक हो गई हूँ ना अब हम मा बेटे मिलकर सारा कर्ज उतार देंगे रात दिन मेहनत मजदूरी करके खबरदार जो तुमने कभी मेहनत मजदूरी का नाम भिलिया तो शांकार क्या है तुम्हें जुल्गी भर की मांदारी की एवज में गरिभी बीमारी आंसू खोटन बेटे और तुम्हारी इस लाइक बेटे के हिस्से में क्या आया डिग्रियों के नाम पर कुछे कागजी दोखें पढहें लिखें होने की हवाई खुश है मीं और उसकी बोदे चाठ चाठ कर गले को भरमाया जा सकता है मां उससे प्यास गता ही नहीं बुछती नमस्ते अंकल नमस्ते नमस्ते आओ बैठो मैं आग्या अंकल तुम्हे आना ही था बेटे तुम्हे तो आना ही था चिलो सुनो वो मार्किट के दाहिनी छोबर प्युम्हें वो मार्किट यह वो मार्किट वो मार्किट जए वो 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 मां, मां, तुम फिर सी लाई करने बैठ लेगी? काम तो करना चाहिए बेटे नहीं मां, आज से तुम सिर्फ आराम करोगी ये देखो, ये देखो मां, मैं क्या-क्या लाया हूँ तुम्हारे लिए ये देखो अरे, ये तनी सारी चीजे लेकिन इतनी पैसे कहां से आए, बेटे मुझे नौकरी मिल गई है, मां साच हाँ, मां मैं कहती थी ना, लादा माधो के पिपा से सब ठीक हो जाएगा पॉम प्लास्प करना तो जा रहे, विकी बगर, बगर ऐसे कामों के लिए जबीर कवा ही नहीं देता अरे यार, तू तो महाबरा सिरियल के अर्जून का डैलोग दो रहने लगा है अच्छा तू ही बता, निरी जन्ता को सताना या मारना ठीक है क्या? हम कहां मार रहे है जन्ता को, वो तो महंगाई, कुपोशन, बेरोजगारी और बीमारियों से ही रोज सौंसों मौते मरने वाली जिन्दा लाशे है हम तो निमीत मात रहे मिस्ट अर्जून पंडित, कम ओन यार, तो भी ठीक है मौता अर्जून, कम दोश्यून, मौता आगए ह। ये, ये मैने क्या किया? मुझमें, मुझमें और एक बेशिवरतेरे में क्या फार्क रह जाता है? मैंने, मैंने ये क्या किया? प्रवास्तो का घड़ यही है जी नहीं इस गली का अखरी मकान है हुजूर इस है जहाँ अरे सुभू यह पुलिस शंकर को कह वास्ते जून रही है वही तो मैं भी सोच रहा हूँ हाँ कल कुछ लोग बंकान में शंकर का नाम ले रहे हैं कैसा जमाना आगा है छे मैं संकर सिर्वास्तो का घरी है क्या जी हाँ तो कहां है वो वो अभी खर में तो नहीं है मुझे आपकी गड़ के तलासी ले नहीं है जू हलो आजी सहाब मैं पब्लिक सर्वेंट राम सेवक बोल रहा हूँ नमस्कार नमस्कार हाँ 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 ह मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा ह। पुलिस तुझे ग्यों खोज रही है? रात भर तुछ पटाता रहा, न खाया, न पिया अखिर बात क्या है ? कुछ नहीं मा, कुछ भी नहीं अखिर मुझे भी तुछ पता चले संकर भिया, संकर भिया क्या पात है अमर तो में ते खबाएवी कियो हूँ क्या पात है बेटे शकर बिया दीदी अपिटल में बड़ती है क्या? नहा हो पिटल में है शकर बिया जा कर खुदी देख लीज़ माम मैं होस्पिटल या रहा हूँ मैं थी आरही हूँ नहा? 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 शंकर आगे तुम नहा? तुम्हे ये जोट कैसे लगी? सीटी वार्केट वाली वामकार्ण में ओ मैं काड़ ये मैंने क्या किया? तुमनी क्या? क्या कह रही हो तुम? कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ में नहीं दूसरों के घरों में लगाई गई आक जिंगारी कभी कभी अपने घर के छपपर पर भी आग इरती है शंकर तुम ठीक कहते हो आक सिर्फ जलाना ही जानती है उसे अपने पराय की पहचान नहीं होती अपने महमुली से स्वार्थ के लिए पैड़ेशी क्या किया? क्या कह मैंने? चलते जाना ही तो सफर नहीं मंदिल का पचा ही अगर नहीं काली सुरंग है वो बंद सी हरकिज ही वो रह गुजर नहीं चलते जाना ही तो सफर नहीं चलते जाना ही तो सफर नहीं हाबों में दफन है मंदिले सामने पड़े है रास्ते हसी गुना हसी है उमीदे ऐ जिन्दगी तेरे मास से दो कदम भी कोई क्या चले अपना साया भी तो हम सफर नहीं चलते जाना ही तो सफर नहीं चलते जाना ही तो सफर नहीं नशे मन पे गिराए जो विजलियां उस बहार का इंतधार क्यों जब खुद पे ही पशेमा हुई नहीं सा पात कोई क्या करें इससे की भूप ही मैसर नहीं चलते जाना ही तो सफर नहीं चलते जाना ही तो सफर नहीं मन जे का पता ही अगर नहीं काली सुरंग है वो बंद सी हर गिव ही वो रह गुजर नहीं चलते जाना ही तो सफर नहीं जाना ही तो सफर नहीं